हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइव एड मुख्यमंत्री केजरिवाल बोले दंगा पीडितों को राहत पहुचाने का काम जारी है खाना बटना शुरू हुआ है 18 SDM लगाए गई है आमादमी पार्टी के निलंबित पार्षद ताहिर पर शिकन जी की तयारी फोरिंसिक विभा के साथ SIT ने ताहिर के घर पहुचकर आज जात शुरू की डंगो के आरोपी पार्षद ताहिर उसेन को आपने सस्पेंड किया कल दर्जुआता हत्या का केस आईबी के अंकित के परिवार ने ताहिर पर लगाए हैं गंभीर आरोप दिल्ली हिंसा पर शुर्फिना का मोधी सरकार पर तीखा हमला सामना में पूछा जब दिल्ली जल लही थी तब ग्री मंतरी अमित्शा कहां थे दिल्ली हिंसा पर बीजेपी की सहयोगी अकाली दल के सांसद नरेश गुजराल बोले 1984 सिगदंगो जैसी थी ये हिंसा पुलिस ने फोन तक नहीं उठाए भुबनेश्वर की जनसभा में ग्री मंतरी अमित्शा विपक्ष पर बरसे बोले विपक्ष ने CAA के किलाप जोट फलाया है बीजेपी बोली सोनिया गांदी ने CAA पर बच्चों को इस पार या उस पार कहकर भड़काया सोनिया हमें न सिखाएं राजधर्म दिल्ली हिंसा की जाँच के लिए कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांदी ने बनाई पांच लोगों की जाँच कमेटी दिल्ली के हिंसा ग्रस तिलाकों में जाएंगे ये नेता ओडिशा के सीम नवीन पतनाय के घर अमित्शा के साथ ममता मेनरजी ने लंच किया नितीश भी मौजूद रहे पुरी में पूर्वी राजधियों के सीम की हुई है बैठर अमित्शा के स्थीवे की विपक्ष की मांग पर ममता बोली दिल्ली में जो हुआ वो बहुत भयानक अभी पहले शांती हो राजनिती बाद में महराष्ट में उद्व सरकार का बड़ा फैसला सिक्षन संस्थानों में मुसल्मानों को मिलेगा पांच फिजदी आरक्षण नौकरी और नीजी स्कूलों में भी आरक्षण का विचार महराष्ट के पूर मुख्य मंत्री देवेंद फड़नवीज की मुश्किले बड़ी सीएजी की रिपोर्ट में खुलासा फड़नवीज सरकार के दौरान एक हजार नो सो करोड के घोटा ले हुए महराष्ट के औरंगाबाद में राजठाकरी की पार्टी ने एलान किया जो पाकिस्तान और बांगलदेशी घुसपैटियों की जानकारी देगा उसे पांच हजार इनाम बिलेगा पोस्टर लगाए केजरिबाल सरकार ने जेनिउ में देश ब्रोधी नारे लगाने वालों के खिलाब मुकदमे की मन्जूरीदी कनिया कुमार के खिलाब भी राजदरों की दहराओं में चल सकता है केस पंजाब सरकार का बड़ा फैसला राज्जी के सरकारी कर्मचारियों की रिटार्मेंट के उम्र 60 साल से घटा कर 58 साल की गई यूपी में सिविल सर्विसिज की परिक्षा में आर्थिक रूप से कमजोर वर्क के लिए 10 फीजदी आरक्षन, विधानसभा में योगी सरकार ने पास किया बिल यूपी विधान सभा का सत्र समय से पहले खत्म करने पर विपक्ष कपरदर्शन सदन में मास्क लगा कर पहुँचे विपक्षी विधायक आवाज दबाने का आरोप लगाया बिहार में घुस खोरी पर रोक लगाने के लिए नितीश सरकार की नई योजना घुस खोरों को पकड़वाने पर पचास हजार तक का इनाम मिलेगा समाजबादी पार्टी के सांसद आजम खान की बहु का आरोप जेल परशासन जरूरी दवाई नहीं दे रहा आजम की जान को है खत्रा यूपी की सीधापुर जेल में बंद है आजम खान झाल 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 झाल